हेलो फ्रेंड्स, psychology की पाठशाला में हम बहुत दिनों के बाद मिल रहे हैं। आज साइकोलॉजी की पाठशाला को फिर शुरू करते हैं, लेकिन फिर शुरू करने के लिए एक बड़ा आसान सा एक टॉपिक हमें लेना पड़ेगा जिससे हम सब फिर से एक नए तरीके से psychology की पाठशाला को शुरू कर पाएं। और आज का टॉपिक है बहुत ही सिंपल, सबसे पहला टॉपिक, और वो है व्हाट इज साइकोलॉजी, मनोविज्ञान क्या है। मनोविज्ञान के बारे में बहुत अलग-अलग तरह की बातें होती हैं। कुछ लोग कहते हैं कि मनोविज्ञान आत्मा का विज्ञान है, कुछ लोग कहते हैं मनोविज्ञान मन का विज्ञान है, और कुछ लोग कहते हैं कि नहीं साहब, मनोविज्ञान तो व्यवहार का विज्ञान है या व्यवहार का अध्ययन है। तो मनोविज्ञान क्या है? या वो आत्मा का विज्ञान है, क्या वो मन का या व्यवहार का विज्ञान है? आइए हम इसी बात को समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो यह समझें कि मनोविज्ञान जो शब्द है, जो साइकोलॉजी शब्द है, उसका इंग्लिश साइकोलॉजी शब्द किसने दिया था, कब यूज किया गया था। साइकोलॉजी शब्द सबसे पहले यूज किया था एक जर्मन फिलोसोफर थे जिनका नाम था रुडोल्फ गोकल। कुछ लोग इसको रुडोल्फ गोएकल भी कहते हैं। रुडोल्फ गोकल ने 1590 में इस साइकोलॉजी वर्ड को सबसे पहले यूज किया था। साइकोलॉजी जो वर्ड है वो ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है। दो ग्रीक वर्ड हैं, एक है साइकी या साइके, एक है लोगस या लोगोस। इसको आप किसी भी तरह से आप प्रोनाउंस कर सकते हैं। दो शब्द हो गए, एक है साइकी प्लस लोगस, इन दोनों को मिलकर बना है साइकोलॉजी। जो साइकी शब्द है, साइकी का मतलब होता है सोल, आत्मा, और लोगस का मतलब होता है साइंस या स्टडी करना। तो आप यदि इन दोनों शब्दों को मिलाएं, साइकी प्लस लोगस, तो इसका मतलब हुआ कि आत्मा का अध्ययन या आत्मा का विज्ञान मनोविज्ञान है। और यदि आप देखेंगे कि रुडोल्फ गोकल कौन थे, जर्मन फिलोसोफर थे। और यहां पर जो शब्द जो निकल के आ रहा है कि साइकी प्लस लोगस, आत्मा का अध्ययन। अब आत्मा जो शब्द है, अगर आप थोड़ा सा कोरिलेट कर पाएं तो आत्मा जो शब्द है वो फिलॉसफी से आया है, और मनोविज्ञान जो साइकोलॉजी जो टर्म है वो भी फिलॉसफी से ही आया है। तो हमारे एक साथ एक चीज हमें समझ में आती है कि साइकोलॉजी का जो रूट है वो है फिलॉसफी। इसलिए उस समय सिक्सटींथ सेंचुरी में जब प्लेटो, अरस्तु और देकार्टे जैसे बहुत बड़े-बड़े विद्वान थे, उन्होंने कहा कि मनोविज्ञान आत्मा का विज्ञान है। और मनोविज्ञान का इसके पहले सिक्सटींथ सेंचुरी के पहले कोई अलग सब्जेक्ट के रूप में विकास नहीं हुआ था, बल्कि सिक्सटींथ सेंचुरी में मनोविज्ञान थोड़ा सा दर्शन शास्त्र से अलग होना शुरू हुआ और तब से मनोविज्ञान एक अलग ब्रांच के रूप में माना जाता है। लेकिन अभी भी उस पर दर्शन शास्त्र यानी कि फिलॉसफी का प्रभाव था। कब की बात हो रही है? सिक्सटींथ सेंचुरी में, जब प्लेटो, अरस्तु और डेकार्टे थे, इन्होंने कहा कि psychology is the study of soul या psychology is the science of soul. Seventeenth century आई तो फिर लोगों ने कहा कि नहीं साहब, आत्मा का अध्ययन मनोविज्ञान नहीं है या आत्मा का विज्ञान मनोविज्ञान नहीं है। वो इसलिए कि उन्होंने एक रीजन दिया और वो रीजन ये था कि हम आत्मा को देख नहीं सकते, हम आत्मा की एग्जिस्टेंस इस बॉडी में बता नहीं सकते, तो आत्मा का अध्ययन कैसे करेंगे। तो नए नए साइकोलॉजिस्ट आए या नए नए विद्वान आए, उन्होंने कहा कि psychology is the study of mind कहना ज्यादा अच्छा है। आत्मा आप ना कहें, अब आप कहें मनोविज्ञान मन का विज्ञान है या मनोविज्ञान मन का अध्ययन है। यह कब की बात है? यह है सेवनटीन्थ सेंचुरी में। और ये जो मन के अध्ययन वाली बात है, इसके ऊपर बहुत ज्यादा रिसर्च हुई है, लेकिन फिर भी क्वेश्चन उनके सामने वही था कि मन को भी नहीं देखा जा सकता, मन की एग्जिस्टेंस को इस बॉडी में बताया नहीं जा सकता। तो नाइनटीन्थ सेंचुरी तक तो ये मन की बात चलती रही, लेकिन नाइनटीन्थ सेंचुरी जैसी ही आई, वहां पर दो लोग, दो विद्वान आए, एक का नाम है विलियम जेम्स और एक का नाम है विलियम वुंट। इन दोनों ने कहा कि नहीं साहब, न ही मन, न ही साइकोलॉजी आत्मा का विज्ञान है और न ही साइकोलॉजी मन का विज्ञान है। उन्होंने एक नया टर्म दिया और नया टर्म था कि psychology is the study of consciousness या साइकोलॉजी जो मनोविज्ञान है वो चेतना का विज्ञान है या चेतना का अध्ययन। लेकिन हर पक्ष में अपने कुछ साइकोलॉजिस्ट थे। इसका मतलब क्या है कि कुछ ना कुछ विद्वान थे जो कहते थे आत्मा का अध्ययन, कुछ कहते थे मन का अध्ययन, कुछ नाइनटीन सेंचुरी आ गई तो विलियम जेम्स और विलियम वुंट कहते हैं नहीं साहब, चेतना का अध्ययन। और जैसे जैसे फिर और मनोविज्ञान का विकास होता गया तब ट्वेंटियथ सेंचुरी आई, मतलब कि बीसवीं शताब्दी आई। लेकिन एक उन्नीसवीं शताब्दी में 1879 में एक बहुत ही बड़ा काम हुआ था साइकोलॉजी की फील्ड में। और 1879 में विलियम वुंट ने एक लिपजिंग यूनिवर्सिटी जो कि जर्मनी में है, उन्होंने पहली साइकोलॉजी की प्रयोगशाला खोली थी। First laboratory of psychology was established in Leipzig University, Germany by William Wundt. और इसी कारण से विलियम वुंट को मनोविज्ञान का जनक माना जाता है। कहीं पर उनके लिए कहा जाता है कि मनोविज्ञान के जनक हैं और कहीं पर उनको कहा जाता है कि ये प्रायोगिक मनोविज्ञान एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी के फादर हैं।
ये दोनों ही शब्द ठीक है। आप कहें फादर ऑफ साइकोलॉजी, आप कहें फादर ऑफ एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी, दोनों ही चीजें सही हैं। वो दोनों ही कौन है? विलियम वुंट। और किस लिए? क्योंकि उन्होंने 1879 में पहली मनोविज्ञान की प्रयोगशाला खोली थी। अब आते हैं 20वीं शताब्दी में। 20वीं शताब्दी में विलियम मैकडूगल ने ये जो विलियम जेम्स ने कहा था या विलियम वुंट ने कहा था कि चेतना का विज्ञान है, उसको कहा कि नहीं साहब, चेतना का विज्ञान भी नहीं है। किसने कहा? William Wundt, sorry, William McDougall और जॉन वॉटसन ने। और विलियम मैकडूगल ने अपनी एक book outline of the psychology के 16 नंबर पेज पर जो कॉन्शियसनेस वाली बात, जो चेतना की निंदा की थी कि मनोविज्ञान चेतना का अध्ययन नहीं हो सकता, मनोविज्ञान चेतना का विज्ञान नहीं हो सकता, बल्कि उन्होंने तो यहां तक कह दिया कि मनोविज्ञान में चेतना शब्द जो आया है वो मनोविज्ञान का दुर्भाग्य है कि उस चेतना शब्द को, कॉन्शियसनेस वर्ड को मनोविज्ञान में कहीं ना कहीं जगह मिली है। यह कहा था विलियम मैकडूगल ने। लेकिन बात वही है कि विकास होता रहा, तो विकास होता रहा तो विलियम मैकडूगल और जॉन बी वॉटसन ने कहा कि एक नए तरीके से मनोविज्ञान को समझा जाए, और उन्होंने कहा कि psychology is the study of behaviour. आप थोड़ा सा देखें कि सिक्सटींथ सेंचुरी में साइकोलॉजी आत्मा का अध्ययन था, सेवनटीन सेंचुरी में साइकोलॉजी मन का अध्ययन बन गया, फिर नाइनटीन्थ सेंचुरी में साइकोलॉजी चेतना का अध्ययन बन गया, और जब 20वीं शताब्दी आई, ट्वेंटियथ सेंचुरी आई, तो वहां पर साइकोलॉजी को कहा गया नहीं, psychology is the study of behaviour या psychology is the science of behaviour. और आज तक ये परिभाषा बिल्कुल यूनिवर्सल है। आपसे कोई भी पूछे कि मनोविज्ञान क्या है, आप आत्मा की बात करें, आप मन की बात करें, आप चेतना की बात करें, चलेगा, लेकिन फिर भी साइकोलॉजी की जो सही डेफिनेशन है वो यह है कि psychology is the study of behaviour या psychology is the science of behaviour. लेकिन बिहेवियर में एक बात समझने लायक है कि हम कोई व्यवहार करते हैं, हम व्यवहार दो तरह का करते हैं, एक होता है ओवर्ट बिहेवियर और एक होता है कोवर्ट बिहेवियर। ओवर्ट बिहेवियर मतलब कि जो दिख रहा है वो मेरा एक व्यवहार है, और कोवर्ट बिहेवियर इसका मतलब कि जो मेरे आंतरिक व्यवहार है, ये दोनों ही व्यवहार के पक्ष हैं। और एक दूसरा पक्ष और व्यवहार का समझा जाए कि व्यवहार दो तरह के हो सकते हैं, एक जिसको कहते हैं नॉर्मल बिहेवियर और एक जिसको कहते हैं एबनॉर्मल बिहेवियर। और साइकोलॉजी में नॉर्मल और एबनॉर्मल दोनों ही व्यवहार और दूसरा कोवर्ट और ओवर्ट दोनों ही व्यवहार का अध्ययन साइकोलॉजी में किया जाता है। और अब आपसे कोई पूछे कि साइकोलॉजी क्या है, तो आपको एक बड़ी सिंपल सी डेफिनेशन में बताऊं कि psychology is the study of normal and abnormal behaviour, दो और शब्द जोड़ दें कि एक्सपीरियंस एंड मेंटल प्रोसेस। फिर एक सिंपल सी लाइन बताता हूं, psychology is the study of behaviour, mental process and experience, कि मनोविज्ञान व्यवहार का, अनुभवों का और मानसिक प्रक्रियाओं का अध्ययन है। आज का वीडियो अब यहीं पर समाप्त करते हैं। कल फिर मिलने वाले हैं एक नए वीडियो के साथ, लेकिन आप, मैं मान के चलता हूं कि आपको ये टॉपिक बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। एक बार आप इस पूरे का आप फोटो ले लेंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा कि आप आराम से देख पाएंगे। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप आगे से आगे तक इसको शेयर करिए जिनको साइकोलॉजी समझनी हो, और इस चैनल को सब्सक्राइब करिए क्योंकि हम साइकोलॉजी से रिलेटेड, मोटिवेशन से रिलेटेड वीडियोस इस चैनल पर बनाते रहते हैं। Thank you, thank you very much.